कुछ दिनों से बजट में बहुत सारे फोन लॉन्च हो रहा है। मोटोरोला कैसे पीछे रहेगा? मोटोरोला भी एक जबरदस्त स्मार्टफोन लॉन्च कर दिया है, moto G34 5g। दो वेरिएंट के साथ लॉन्च किया है, four G B, one twenty eight G B eleven thousand rupees और एक eight G B, one twenty eight G B twelve thousand rupees. लेकिन आप कार्ड डिस्काउंट लगाओगे, हजार रुपीस इंस्टेंट डिस्काउंट भी देखने को मिलता है। इस फोन को मैं लगभग पांच दिनों से यूज कर रहा हूं, तो आज इस वीडियो में अनबॉक्सिंग के साथ साथ ना डिटेल रिव्यू शेयर करूंगा, ये फोन आपको परचेस करना चाहिए कि नहीं। सबसे पहले चलो बॉक्स कंटेंट देखते हैं। सबसे पहले तो फोन मिलता है, जिसको मैं बहुत पहले से ही बाहर निकाल के रख दिया था। कुछ यूजर मैनुअल गाइड यहाँ पे देखने को मिलता है, एक चार्जिंग एडाप्टर यहाँ पे दिया है और साथ ही में टाइप सी केबल है और हाँ एक सिम इजेक्टर पिन भी है। डिजाइन मस्त है, बहुत सारे लोगों को पसंद आएगा। बैक साइड में लेदर फिनिश दिया है, हाथों का निशान क्रैचेस वगैरह आएगा ही नहीं, तो आप बैक केस के बिना आराम से यूज कर सकते हो। और यहाँ पे कैमरा का जो मॉड्यूल है ना, वो थोड़ा सा यूनिक रखा गया है, मतलब किसी भी फोन से सिमिलर नहीं है, यूनिक है, मुझे काफी अच्छा लगा। और पीछे मोटोरोला का ब्रांडिंग है, फ्लैट एजेस के साथ आता है, 3.5 mm जैक का ऑप्शन है, साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर है, काफी फास्ट है, बहुत जल्दी जल्दी ओपन करता है। लेकिन एक चीज बताऊं, फिंगरप्रिंट टेस्टिंग के टाइम में मैं पावर बटन को प्रेस करके जब लॉक करने का कोशिश कर रहा था ना, तो जो लॉक होता है वो थोड़ा सा टाइम लेता है, लगभग एक दो सेकेंड टाइम लेता है लॉक होने के लिए। तो ये इसका थोड़ा सा माइनस पॉइंट है। पता नहीं मेरे पास जो यूनिट है उसके पावर बटन में प्रॉब्लम है या हर एक मॉडल में प्रॉब्लम है। तो आप अगर ये फोन खरीद रहे हो ना, ये थोड़ा सा कंफर्म कर लेना। लाइट वेट फोन है, कंफर्टेबल फोन है। 6.5 इंच का HD plus IPS LCD display दिया है, पंचोल सेल्फी कैमरा के साथ आता है। मैंने बहुत सारे मूवी या बहुत सारे वीडियो वगैरह, गाना वगैरह प्ले करके देख रहा था, क्वालिटी अच्छा है दोस्तों। ऑब्वियसली दोस्तों फुल एचडी का मजा इस फोन में नहीं मिलेगा, लेकिन जो मिल रहा है वो ठीक ठाक ही है बजट के हिसाब से। ऊपर से 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी है। आउटडोर में भी काफी टाइम तक मैंने यूज किया था, ब्राइटनेस काफी अच्छा है, आपको परेशान नहीं करेगा, कड़ी धूप में भी विजिबल रहता है इसका डिस्प्ले। क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 5G processor देखने को मिलता है। अंततः स्कोर ठीक ठाक है। गिग बेंचमार्क 6 को भी मैंने रन किया था, उसका भी स्कोर ठीक ठाक है। इस फोन में मैंने बीजीएमआई को भी इंस्टॉल करके चेक कर रहा था। देखिए स्मूथ एंड अल्ट्रा और एचडी सेटिंग में भी इस फोन में बीजीएमआई खेल पाओगे, यानी कि 40 एफपीएस करके बीजीएमआई खेल पाओगे। और मैं जब बीजीएमआई खेल रहा था दोस्तों, मुझे ठीक ठाक ही लगा है। देखिए दस हजार के फोन में आप लोग ज्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, फिर भी मुझे जो एक्सपीरियंस मिला है बीजीएमआई से वो ठीक ठाक ही है दोस्तों। मतलब थोड़ा बहुत अगर आप लोग गेमिंग करना चाहते हो ये फोन झेल लेगा। नॉर्मल यूजेस में भी मुझे कुछ भी दिक्कत दिखा ही नहीं दिया। एप्लीकेशन ओपन या जो क्लोज हो रहा था काफी अच्छी तरीके से हो रहा था, बिना लैग के हो रहा था और एनिमेशन भी सही है। हाँ दोस्तों, प्री इंस्टॉल एक दो बेकार एप्लीकेशन आपको मिलता है, आप अनइंस्टॉल कर देना। कुछ बैंकिंग एप्लीकेशन मिलता है, कुछ गेम्स वगैरह मिलता है, उसको आप लोग अनइंस्टॉल कर देना। हमारे पास four GB one twenty eight GB variant है, इसका रैम मैनेजमेंट तगड़ा है दोस्तों, हर एक एप्लीकेशन को रैम में रखता है। मैं खुद टेस्ट किया हूं, उसके बाद ही मैं आप लोगों को बता रहा हूं। और स्टोरेज से याद आया, इस फोन में हाइब्रिड सिम स्लॉट है, डेडिकेटेड का ऑप्शन नहीं है, तो अगर आप मेमोरी कार्ड लगाने वाले हो दो सिम आप यूज नहीं कर पाओगे। 5000 थाउज़ेंड का बैटरी है, नॉर्मल यूजेस में एक दिन आराम से निकाल के दे देता है दोस्तों, नो डाउट। और 18 वाट का जो चार्जर है थोड़ा सा टाइम लगता है, ढाई घंटे के आसपास लग जाता है जीरो परसेंट से हंड्रेड परसेंट चार्ज होने के लिए, तो ये आप लोगों को थोड़ा सा झेलना पड़ेगा। चलो दोस्तों कैमरा के बारे में बात करते हैं। पीछे की तरफ दो कैमरा है, 50 प्लस दो मेगापिक्सल का और 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। चाहे रियर या सेल्फी दोनों में ही फुल एचडी थर्टी एफपीएस करके ही आप लोग वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे, 60 एफपीएस का ऑप्शन नहीं है। सबसे पहले सेल्फी कैमरा से शुरू करते हैं। देखिए सेल्फी कैमरा लाजवाब है, दस हजार के हिसाब से मुझे काफी अच्छा लगा इसका कैमरा सैंपल। फेस को ज्यादा ब्यूटी नहीं करता है, काला टोन वगैरह सेल्फी कैमरा में काफी अच्छा है। इवन प्रोटेक्ट मोड में जो एज रिडक्शन वगैरह है ना वो भी जबरदस्त है। मेरे बाल के पास देखोगे सही ढंग से दोस्तों फोकस किया है। इसका सेल्फी कैमरा सच में मुझे काफी अच्छा लगा। रियर कैमरा भी काफी अच्छा है, डिटेलिंग मस्त है, ज्यादा फेस को ब्यूटी नहीं करता है। काला टोन वगैरह चेक कीजिए, अच्छी तरीके से मेंटेन करके रखता है दोस्तों। बहुत सारे फ्लावर का सैंपल भी मैंने खींचा था, नेचुरल सैंपल, वो सारे सैंपल देखिए, आपको मजा आएगा ये सारे सैंपल देखने के बाद। बाकी प्रोटेक्ट मोड में भी ये फोन काफी अच्छा परफॉर्मेंस निकाल के दिया है दोस्तों, एज रिडक्शन वगैरह बहुत ही बढ़िया है। और डायनामिक रेंज में भी दोस्तों ये फोन फाडू परफॉर्मेंस निकाल के देता है। देखिए यहाँ पे जो सब कुछ मैं आप लोगों को बता रहा हूँ प्राइस को देखते हुए बता रहा हूँ। अब इसके साथ आप लोग बीस तीस हजार के फोन को कंपेयर करोगे तो कैसे चलेगा। दस हजार के हिसाब से जो सारे फोन लॉन्च हुआ है मार्केट में, अभी ट्रेंडिंग में चल रहा है, बस उसी के साथ कंपेयर करके मैं आप लोगों को बता रहा हूँ ये फोन कड़ी से कड़ी टक्कर देगा और इसका कैमरा सैंपल काफी अच्छा है। मोटोरोला का एक चीज मेरे को काफी अच्छा लगता है, स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस मिलता है दोस्तों, बेकार कुछ भी इस फोन में नहीं मिलेगा, ज्यादा Features नहीं है, क्लीन यूआई है। तो बहुत सारे लोगों को क्लीन यूआई पसंद है ना, उन लोगों को ये फोन जबरदस्त लगेगा। अब चलो बात करते हैं क्या ये phone value for money phone है, क्या इस फोन को परचेस करना चाहिए। देखिए दोस्त फोन ठीक ठाक है, अगर आप ग्यारह हजार के आसपास कोई भी स्मार्टफोन ढूंढ रहे हो, ब्रांडिंग देखकर फोन खरीदना चाहते हो, ऑब्वियसली दोस्तों मोटोरोला के इस फोन के पास जरूर एक बार चेक करना, जबरदस्त फोन है। लेकिन एक चीज में थोड़ा सा मुझे डाउट लगा है, इसका जो पावर बटन है वो स्लाइटली लेट करके आ, काम करता है, ये मैंने खुद नोटिस किया हूं। बाकी आप टेस्ट कर लेना, बहुत सारे यूट्यूबर का वीडियो चेक कर लेना। अगर आप ऑफलाइन मार्केट से खरीद रहे हो तो सबसे पहले ये पावर बटन को थोड़ा सा चेक कर लेना। आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि ये फोन आप लोगों को कैसा लगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले एक फ्रेश वीडियो में।